Hello friends, welcome to Ali Veterinary Wisdom. दोस्तों, पिछले दिनों मेरी माताजी इस दुनिया को अलविदा कह गईं और ये मेरे लिए बहुत दुख का पल था। और अभी भी मतलब इमोशंस ऐसे नहीं हैं कि कोई और काम किया जाए, क्योंकि हर बात में उनकी याद आती है और माँ की जगह तो कोई भी नहीं ले सकता है। जो भी कुछ मैं आज हूँ वो उन्हीं की वजह से हूँ। मेरे पिताजी के देहांत के बाद मेरी माताजी ने ही मुझे <clears throat> सपोर्ट किया, पाला और पढ़ाई लिखाई सबका ध्यान रखा। और काफ़ी बीमारी के बाद उनका देहांत 18 जून को हो गया। तो ये उन्हीं के लिए एक श्रद्धांजलि है और उन्हें बिना याद किए मतलब किसी भी काम को करना अब काफ़ी मुश्किल होगा। तो दोस्तों, पिछले <clears throat> प्रेजेंटेशन में, पिछले वीडियो में हमने मक्का के बारे में पढ़ा था और मक्का के बाद, हालांकि मक्का को हमने काफ़ी डिटेल में पढ़ा क्योंकि इसमें तो इतना नहीं बताया गया है, क्योंकि लाइव स्टॉक फीडिंग के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल रहता है मेज़ का, तो इस वजह से उसे काफ़ी डिटेल में पढ़ा था। अब हम पढ़ेंगे Barley के बारे में। तो Barley जो है इसे हॉर्डियम वल्गेर कहते हैं, <clears throat> साइंटिफिक नेम है इसका। काफ़ी पैलेटेबल होता है, आ, लेकिन फाइब्रस होता है। मक्का और गेहूं के मुकाबले काफ़ी फाइब्रस होता है और जो क्रूड फाइबर कंटेंट है वो लगभग सात परसेंट या उससे भी ज़्यादा होता है। इसे Oats की जगह खिलाया जाता है क्योंकि Oats में भी काफ़ी फाइबर होता है। अगला हम Oats ही पढ़ेंगे, तो Oats में भी काफ़ी काफ़ी फाइबर होता है और हॉर्सेस के लिए <clears throat> ये काफ़ी अच्छा रहता है। तो Barley को Oats की जगह हॉर्सेस को खिलाया जा सकता है। दूसरा क्या है कि जो यंग स्टॉक है या ब्रीडिंग एनिमल्स हैं इंक्लूडिंग स्वाइन, तो उन्हें भी ये देते हैं। तो जो फैटनिंग करने के लिए, वज़न बढ़ाने के लिए जिन एनिमल्स में कोई ग्रेन इस्तेमाल करनी होती है तो उसमें Barley को प्रेफरेंस दिया जाता है। Barley should always have their awns removed. Barley के ऊपर एक सख्त कवरिंग होती है, एक काफ़ी जैसे चावल की भूसी होती है इस टाइप की कवरिंग होती है, और वो कई बार अगर उसे रिमूव ना करें तो वो नुकसान पहुंचाती है, खासकर पोल्ट्री और स्वाइन में जो मोनोगैस्ट्रिक एनिमल्स हैं उसमें नुकसान पहुंचाती है, तो उसे उतार देना चाहिए। और ये भी कहा जाता है कि ग्रेन लगभग, Barley जो ग्रेन है वो लगभग आधे मेज़ को रिप्लेस कर सकता है। ये ये बातें तब काम आती हैं जब Barley मान लीजिए सस्ता है और मेज़ महंगा है, तब हम ये कहेंगे या मेज़ की अवेलेबिलिटी कम है Barley की ज़्यादा है, तो हम मेज़ को रिप्लेस कर देते हैं।
उस वाले राशन में जो हम फैटनिंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब जिसमें वज़न बढ़ाना है, मान लीजिए बकरों को खिलाया जा रहा है या भैंसों को खिलाया जा रहा है जिन्हें स्लॉटर करना है, या हीफर है जो वेट गेन नहीं कर रही है प्रॉपर, उन वाले एनिमल में Barley को मतलब आधी मक्का को रिप्लेस करके वहाँ पे Barley ऐड कर दिया जाता है। हालांकि अब Barley पहले जैसा सस्ता नहीं मिलता है, अब इसके भी महंगा हो गया है क्योंकि ह्यूमन न्यूट्रिशन में इसका काफ़ी रोल दिखने लगा है, बताया जाने लगा है। तो Barley को अगर अवेलेबल है तो रिप्लेस कर सकते हैं, मतलब आधे मक्का को रिप्लेस कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप कोई दाना बना रहे हैं उसके अंदर 600 किलो मक्का है तो आप 300 किलो तक Barley उसमें यूज़ कर सकते हैं। ये रूमिनेंट्स की बात है। बाकी पोल्ट्री वगैरह में भी इसे यूज़ किया जाता है, जब इसके ऊपर का हस्क निकाल लिया जाता है तो पोल्ट्री में भी यूज़ किया जाता है। Barley is usually steam rolled, flaked, इसे स्टीम रोलिंग की जाती है, फ्लेकिंग की जाती है और कोर्सली ग्राउंड मतलब दरदरा कर लिया जाता है, दलिया बना लिया जाता है फीडिंग से पहले, तो इसके रिज़ल्ट्स फिर और भी अच्छे आते हैं और भी अच्छे देखने को मिलते हैं। क्रूड प्रोटीन इसमें लगभग 8 से 12% तक प्रेजेंट रहता है। कुछ और भी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे फ्यूजेरियम वगैरह की प्रॉब्लम इसमें आती है, माइकोटॉक्सिन्स की। फ्यूजेरियन स्पीशीज़ इसमें फंगस की ग्रो कर जाती है और डी ओ एन डीऑक्सीलिवालिनॉल और ज़ीरालिनॉन वगैरह जो माइकोटॉक्सिन्स हैं वो Barley को भी इफ़ेक्ट करते हैं। तो और Barley के अंदर एक और चीज़ होती है कि ये feed की विस्कोसिटी बढ़ाता है। इसके अंदर बीटा ग्लूकान्स करके एक एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर रहते हैं जिन्हें बीटा ग्लूकान कहते हैं, तो वो भी Barley के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। तो वो feed की वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, feed की विस्कोसिटी बढ़ाते हैं वो। कुछ anti nutritional anti trypsin factor भी होते हैं जो कि प्रोटीन की डाइजेस्टिबिलिटी को कम करते हैं, लेकिन <clears throat> ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो बीटा ग्लूकान्स ही हैं। तो इसके लिए बीटा ग्लूकानेज एंजाइम मिलाया जाता है। जब हम Barley को ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं खासकर पोल्ट्री के अंदर, तो बीटा ग्लूकानेज हमें एंजाइम मिलाना पड़ता है। तो बीटा ग्लूकानेज मिलाने के बाद हम Barley को थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में, जितना उसका लिमिट है, 5 से 10% तक यूजुअली मिलाते हैं अगर बीटा ग्लूकेनेज नहीं मिला रहे हैं, और अगर बीटा ग्लूकेनेज मिला देते हैं तो उससे ज़्यादा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये Barley के बारे में हो गया। अब हम पढ़ते हैं Oats के बारे में। तो Oats घोड़ों को छोड़कर बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं है प्रैक्टिकली, जो मैंने देखा है तो Oats का बहुत ज़्यादा रोल मुझे नहीं दिखता है लाइव स्टॉक फीडिंग में। हालांकि ये बहुत अच्छा ग्रेन है, अगर अवेलेबल होता है तो ये ख़ास तौर से जो बकरी और भेड़ के बच्चे होते हैं जिन्हें मीट के लिए बड़ा किया जा रहा होता है, उनके लिए बहुत अच्छा रहता है Oats. और उसके अलावा रूमिनेंट्स में, क्योंकि इसका जो फाइबर कंटेंट है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, तो Oats का यहाँ पर लिखा हुआ भी है, सबसे पहला पॉइंट यही है, जो क्रूड फाइबर कंटेंट है वो मेज़ के बनिस्बत इसमें 10 से 18 परसेंट तक रहता है और मेज़ में खाली क्रूड फाइबर दो परसेंट होता है। तो फाइबर का डाइजेशन जो है रूमिनेंट्स में ये एसिटिक एसिड बनाता है, एसिटिक एसिड से फिर आ, आपका फैट बनता है बेसिकली। तो इस वजह से Oats को या Barley को ये कहा जाता है कि ये फैटनिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसका टी डी एन वैल्यू जो है, इसकी एनर्जी वैल्यू जो है वो Barley Oats की वो मेज़ से कम रहती है। मेज़ के अंदर T D N total digestible nutrient सतासी परसेंट होते हैं, Oats के अंदर ये इकहत्तर परसेंट ही होते हैं। फिर भी Oats का एक अपना महत्व है, एक अपना अलग रोल है। अब इसी के न्यूट्रिशियस रोल की वजह से जो ये हेल्थ पे बेनिफिट डाल मतलब इसके होते हैं, तो आप देखते होंगे कि आजकल Oats ह्यूमन न्यूट्रिशन में भी बहुत ज़्यादा प्रचलित हो गए हैं, जिसकी वजह से Oats महंगे हो गए हैं। पहले Oats को, Barley को इन्हें कोई भी नहीं पूछता था और इन्हें एक low quality low grade feed समझा जाता था, फूड समझा जाता था। अब क्योंकि इनके न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ गए हैं, और किस वजह से बढ़े हैं? सिर्फ क्रूड फाइबर की वजह से, क्योंकि क्रूड फाइबर का कंटेंट इसमें ज़्यादा होता है, इस वजह से इसको लोग खाते हैं। तो डाइजेस्टिव सिस्टम पे क्रूड फाइबर का एक बहुत ही पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है। तो इसी वजह से जो रूमिनेंट्स हैं, हर्बीवोर्स हैं, उसमें क्रूड फाइबर जिसमें ज़्यादा होता है ग्रेन्स में, वो थोड़े अच्छे माने जाते हैं। तो उसी में ये Oats भी आते हैं। तो इनकी भी प्रोसेसिंग होती है, जैसे इन्हें रोल किया जाता है, क्रीम या ग्राउंड फॉर फीडिंग। ग्राउंड का मतलब है इसे पीस लेते हैं, दरदरा दलिए जैसा बना लेते हैं। जो मार्केट में हमें Oats मिलते हैं वो फ्लेक्ड मिलते हैं और उन्हें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर वो इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो किड स्टार्टर, काफ स्टार्टर में बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं, क्योंकि वो र्यूमेन को भी डेवलप करते हैं और साथ-साथ उसमें से एनर्जी मिलती है, तो उसमें फैटनिंग की तरफ भी एनिमल जाता है। तो सभी फार्म एनिमल्स में Oats को यूज़ किया जा सकता है, पिग्स में, पोल्ट्री में। और ground oats have a considerably higher feeding values than whole oats. तो यही बताया जैसे मैंने कि उसे अगर दरदरा कर लेंगे, पीस लेंगे आप, आटा जैसा नहीं बनाना है, दरदरा करना है, तो उसकी वैल्यू, न्यूट्रिशनल वैल्यू जो होती है, फीडिंग वैल्यू, वो होल Oats से जो आप पूरे Oats खिलाएंगे एनिमल को, उससे ज़्यादा होती है। Hulled oats are more palatable, जिनके ऊपर से छिलका उतार लिया जाता है वो ज़्यादा पैलेटेबल होती हैं वो Oats. लेकिन कैटल के लिए या ओल्डर स्वाइन के लिए usually not economical to hull the grain before feeding, क्योंकि हलिंग में क्या होता है कि उसके ऊपर से हमें छिलका उतारना होता है, हल कहते हैं उसे छिलके को, तो उसके ऊपर से उतारना होता है उस छिलके को, और वो प्रोसेसिंग में काफ़ी महंगा पड़ जाएगा, हमें महंगा पड़ जाता है।
तो इस वजह से वो इकोनॉमिकल नहीं होता है। तो हाई फाइबर लिमिट जो मोनोगैस्ट्रिक एनिमल्स हैं, पोल्ट्री है जैसे, तो उनमें ज़्यादा फाइबर की वजह से Oats का जो इस्तेमाल है वो बहुत ज़्यादा हम नहीं कर सकते हैं। तो 25% से ओ से ज़्यादा Oats उनके राशन में नहीं मिला सकते हैं, जैसे पोल्ट्री या स्वाइन है। और ground oats are the quality, मतलब और अगर ग्राउंड Oats हैं, मतलब उसे पीस लिया गया है, तो 30% तक उसे कर सकते हैं और 50% तक इन लेयर राशन, क्योंकि लेयर में एनर्जी वगैरह की यूज़ कम होता है। लेकिन जब आप ये Barley या ओट यूज़ करते हैं ना, तो एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो ड्रॉपिंग्स होंगी ना, वो स्टिकी ड्रॉपिंग्स आपको देखने को मिलेंगी, मतलब चिपचिपी या थोड़ा गीली टाइप की लूज़ ड्रॉपिंग्स आने लगती हैं। हालांकि उससे उसके feed पे, ग्रोथ पे, इन सब चीज़ों पे असर नहीं पड़ता, लेकिन जो मैनेजमेंट है, जैसे लिटर मैनेजमेंट है, गैसेस हैं, मान लीजिए आप विंटर में यूज़ कर रहे हैं उसे और लूज़ ड्रॉपिंग आ रही है तो वो अमोनिया वगैरह बनाने लगती हैं, या बरसात के टाइम में अगर लेयर को देते हैं लूज़ ड्रॉपिंग आती है तो फिर मक्खी की प्रॉब्लम आने के चांसेस रहते हैं। तो इस वजह से ये सब बातें ध्यान में रखते हुए उसे यूज़ करना चाहिए। बाकी न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो बहुत अफेक्ट नहीं होती अगर इस कंटेंट में या इस लिमिट में इन्हें मिलाया जाए डिफरेंट एनिमल में। तो 25 से 50% तक मिलाया जाता है डिफरेंट एनिमल्स में। Oats के बाद फिर Sorghum आता है। Sorghum को Sorghum वल्गेर भी कहते हैं, जवार भी कहते हैं इसे। इसकी कई सारी वैरायटियाँ हैं और कंपोजिशन जो ग्रेन का होता है वो का अलग नहीं होता है। तो कित कोई भी वैरायटी आप इस्तेमाल कर रहे हैं उनकी जो ग्रेन्स का कंपोजिशन होगा वो लगभग सेम ही होता है, क्योंकि ये ज़्यादातर हरे चारे के लिए इस्तेमाल किया जाता है Sorghum को। तो वो टॉल होती हैं, एनुअल होती हैं मेज़ की तरह, ठीक है, और दो मीटर तक उनकी हाइट चली जाती है। ज़्यादातर Sorghum की वैरायटीज़ जो होती हैं वो शेल्ड कॉर्न की तरह होती हैं, मतलब शेल्ड कॉर्न मतलब जो मेज़ ग्रेन का जो भुट्टा होता है उसकी तरह होती है केमिकल कॉम्पोजिशन में। आ, बस ये फ़र्क होता है कि Sorghum के अंदर ग्रेन का कंटेंट, ग्रेन का कंपोनेंट ज़्यादा होता है कॉर्न से, और थोड़ा सा प्रोटीन भी इसमें हायर रहता है Sorghum में, लेकिन ऑयल मेज़ के मुकाबले कम रहता है। तो ये पॉइंट है, क्वेश्चन के तौर पे या ऑब्जेक्टिव के तौर पे तैयार कर सकते हैं इसे। Sorghum में ग्रेन कंटेंट ज़्यादा होता है और प्रोटीन कंटेंट भी ज़्यादा होता है, लेकिन ऑयल मेज़ से कम रहता है। तो ग्रेन्स आर ग्राउंड, इन्हें भी पीसा जाता है, दरदरा किया जाता है, दलिया जैसा बनाया जाता है before feeding to all class of livestock except sheep, which unlike other life kind of livestock will masticate the grain more thoroughly. तो शीप को छोड़कर बाकी लाइव स्टॉक के लिए इसे ग्राउंड कर लिया जाता है।
Whole grain can also be used to pigs and poultry but cracked और ground grain give better feed efficiency. वही है कि होल ग्रेन अगर आप किसी एनिमल को खिलाते हैं तो उसकी एफिशिएंसी कम रहती है, और अगर उसे ग्राउंड कर लेते हैं, पीस लेते हैं, दरदरा बना लेते हैं तो उसकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है। When sorghum grain is replaced yellow maize, it should be supplemented with 3% dry, uh, dried green feed to compensate carotene of maize grain. Maize grain के अंदर जैसा पहले बताया था मेज़ वाली वीडियो में कि उसके अंदर कैरोटेनॉइड्स होते हैं, पिगमेंट्स होते हैं, पीले वाले पिगमेंट जो होते हैं उन्हें कैरोटेनॉइड्स कहा जाता है, कैरोटीन होता है वो। तो कैरोटीन का एक रोल जो होता है वो अंदर जाके विटामिन ए बनाता है बॉडी के अंदर। विटामिन ए की बहुत ज़्यादा नीड रहती है, सप्लीमेंटेशन अगर नहीं हो रहा है तो विटामिन ए, और आप हरा चारा भी नहीं खिला रहे हैं मान लीजिए अपने एनिमल को, तो विटामिन ए का रोल बहुत बढ़ जाता है सप्लीमेंटेशन का। तो Sorghum को अगर रिप्लेस किया जा रहा है मेज़ से तो उसके अंदर कुछ ग्रीन ड्राइड ग्रीन fodder जैसे लूसर्न, alfalfa है, इसे सुखा के आप रख लें, और जब Sorghum को रिप्लेस कर रहे हो मेज़ से तो थोड़ा सा उसमें लूसर्न भी मिला दें, सूखा हुआ लूसर्न या जो alfalfa है होता है वो मिला दें, तो उससे जो कैरोटीन है मेज़ का, जो मेज़ से मिलने वाला था कैरोटीन, वो रिप्लेस हो जाएगा और वो हम फिर ग्रीन से ले लेंगे। तो ये Sorghum के बारे में हो गया है। अब इसके बाद बाजरा है। बाजरा इसे पेनिसेटम टाइफॉइडिस कहा जाता है, साइंटिफिक इसका नेम है। ये एक तरीके का मिलेट है, मतलब एक छोटा सा दाना जैसा होता है, इसे सीरियल में काउंट नहीं करते हैं, सीरियल के से अलग मिलेट कहा जाता है इसे। और ये एक वार्म सीज़न की ग्रास है, गर्मियों में उगाई जाती है और इसके जो बीज होते हैं वो काफ़ी एडिबल होते हैं और ये हार्श कंडीशन में भी उग जाती है, अगर जैसे सूखा वगैरह है, बहुत ज़्यादा इरिगेशन की इसे रिक्वायरमेंट नहीं होती है, और इसके अंदर बायोमास भी खूब निकल के आता है। तो ये मिलेट होता है, एनुअल इन नेचर, और सभी तरीके के लाइव स्टॉक इसे खाना पसंद करते हैं। सीड्स जो होते हैं काफ़ी हार्ड होते हैं और इन्हें भी ग्राउंड कर लेना चाहिए, क्रश करना चाहिए before feeding to cattle and hogs. Hogs मतलब स्वाइन। वाइल होल सीड्स और unthreshed bundle can be fed to poultry. अगर लाइव स्टॉक को खिला रहे हैं, भेड़ बकरी गाय भैंसों को खिला रहे हैं, तो इसे ग्राउंड करना है, क्रश करना है खिलाने से पहले। और अगर पोल्ट्री को खिला रहे हैं तो पूरा का पूरा दाना ही आपको उसे देना है। उसमें पोल्ट्री में इसे खिलाने के लिए पीस, खिलाने से पहले पीसने की ज़रूरत नहीं होती है, खासकर लेयर्स में। तो bajra grain can still has the hulls after threshing should be firmly ground, as otherwise the hard hulls will splinter into sharp fibre which can lead to internal irritation.
बाजरा ग्रेन के अंदर क्या होता है, उसकी जब थ्रेशिंग कर लेते हैं उसके बाद भी उसके ऊपर हल्स होते हैं, मतलब वो रह जाते हैं, तो इस वजह से उसे फाइनली ग्राउंड कर लेना चाहिए, क्योंकि अदरवाइज़ क्या होगा, जो हार्ड हल्स होते हैं ना वो स्प्लिंटर, वो टूट जाते हैं शार्प फाइबर्स में और वो इंटरनल इरिटेशन करते हैं, खासकर रूमिनेंट्स में। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसे, ये Barley है, और सॉरी बाजरा है, तो ये उसके ग्रेन्स हैं, तो इनके ऊपर ये चढ़ा रहता है, ये एक हार्ड एक टफ जो फाइबर होता है वो इसके ऊपर रहता है। तो इसके बाद इसे फाइनली ग्राउंड कर लेना चाहिए, मतलब खिलाने से पहले, खासकर रूमिनेंट्स में। पोल्ट्री में इसे साबुत रहने देना चाहिए और रूमिनेंट्स में इसे ग्राउंड कर लेना चाहिए खिलाने से पहले। It resemble in feeding value to that of sorghum. जैसे Sorghum की जो फीडिंग वैल्यू होती है, न्यूट्रिटिव वैल्यू होती है, उसी के अकॉर्डिंग रहती है इसमें। और प्रोटीन इसमें आठ से बारह परसेंट तक होता है, मेज़ से ज़्यादा होता है, लेकिन एनर्जी उससे थोड़ी सी कम रहती है। और इसमें टेनिन्स भी ज़्यादा होते हैं, तो इस वजह से बाजरा बहुत ज़्यादा यूज़ हम नहीं कर सकते, खासकर पोल्ट्री में। तो सौ डेढ़ सौ किलो तक बाजरा ठीक रहता है यूज़ करना, उससे ज़्यादा अगर हम यूज़ करेंगे तो वहाँ पर प्रॉब्लम्स आती हैं, खासकर ब्रॉयलर में। तो ये तो ग्रेन्स वाला जो पोर्शन था, सीरियल वाला पोर्शन था, वो हमारा यहाँ पर GC Banerjee के अकॉर्डिंग ख़त्म हो गया है। और इसके बाद हम मिल बाय प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ेंगे अगली वीडियो में, जिसमें ब्रान और फ्लोर जम्प्स वगैरह आते हैं, ग्लूटेन आता है, ग्रेन स्क्रीनिंग्स आती हैं, groats, hulls, malt sprout meal, middlings, ये सब हम एक उसमें पढ़ेंगे अगले आ, वीडियो में। Thank you for watching this video. दोस्तों एक चीज़ और है कि एक टेलीग्राम ग्रुप शुरू किया है और एक Podcast भी मैंने शुरू किया है। तो एंकर एक ऐप है, उसे आप वो कर सकते हैं, या तो या स्पॉटिफाई अगर आपके पास होगा तो आप मेरे Podcast डायरेक्ट सुन सकते हैं। तो Podcast बनाने आसान होते हैं, कहीं पे भी जो भी टॉपिक दिमाग में आता है उसे बना के वहाँ पे अपलोड किया जा सकता है, क्योंकि वीडियो बनाने में तो बहुत समय लगता है और बहुत इसमें चीज़ों का इंतज़ाम करना पड़ता है। तो Podcast उस हिसाब से सही रहता है। तो Podcast एक तरीके से रेडियो की तरह आपको वो रहेगा। तो उस पर मेरा चैनल है, उस पर उसे भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, स्पॉटिफाई पे यूज़ कर सकते हैं और टेलीग्राम में भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन दोनों के नीचे दिए हुए हैं मैंने। और एक विचार है हमारा ऑनलाइन ट्रेनिंग शुरू करने का, पंद्रह दिन की डेयरी फार्मिंग के लिए एक ट्रेनिंग शुरू करने का विचार है। उसके कोर्स पे, कंटेंट पे मैं काम कर रहा हूँ और जूम बेस्ड या व्हाट्सएप बेस्ड ट्रेनिंग होगी और विचार है कि अक्टूबर में इंशाल्लाह उसे शुरू करें हम। तो आप लोगों का कैसा उसमें वो रहेगा, वो रजिस्ट्रेशन वगैरह के लिए हम शुरुआत करेंगे, तो आप उसे भी ज्वाइन कीजिए।
अपना फीडबैक बताइए क्या क्या आप उसमें जानना चाहते हैं ताकि उस हिसाब से कोर्स कंटेंट को बनाया जा सके। Thank you for watching this video.